नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel HP Study Hub में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे Junior Scale Stenographer के पेपर को, जो कि आपका हेल्ड हुआ था 4 अक्टूबर 2020 को और जिसका पोस्ट कोड था आपका सात सौ चौंसठ। अगर दोस्तों अभी तक आपने हमारे YouTube channel HP Study Hub को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द हमारे YouTube channel HP Study Hub को सब्सक्राइब करें ताकि इस चैनल से रिलेटेड कोई भी वीडियो या फिर नोटिफिकेशन को आप मिस ना करें। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को। दोस्तों क्वेश्चन नंबर वन यहाँ पे पूछा है आपसे which is the best conductor of heat. तो दोस्तों आपसे पूछा है कौन ऊष्मा का उत्तम चालक है। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ए, सिल्वर। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कन्वेक्स लेंस इज अ। दोस्तों उत्तल लेंस एक है, तो इस, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा क्वेश्चन टू का दोस्तों वो होगा आपका ये है एक कन्वर्जेंट लेंस, यानी कि ऑप्शन ए, अपसारी lens is the right answer. Next question की बात करें क्वेश्चन नंबर थर्ड, जिसमें आपसे पूछा था दोस्तों yellow colour is formed from the combination of which of the following colours. ठीक है, निम्नलिखित में से किन रंगों के मिश्रण से पीला रंग बनता है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आना था वो आना था आपका ऑप्शन डी, रेड और ग्रीन। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर फोर, जिसमें आपसे पूछा है एसी डायनेमो इज अ। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट राइट आंसर होना था क्वेश्चन फोर का, एसी जो डायनेमो होता है वो होता है दोस्तों आपका जनरेटर, यानी कि C option is the right answer. Next question की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, जिसमें आपसे पूछा था एक्सरे वर डिस्कवर्ड बाय, जो एक्सरे किरण है उनकी खोज किसने की थी। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन बी, रोटजन। ठीक है दोस्तों, रोटजन ने जो थी वो आपके एक्सरे की खोज की थी, एक्सरे किरणों की। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर सिक्स, जिसमें आपसे पूछा है which is the only atom in which neutrons are not present. ठीक है दोस्तों, कौन सा एकमात्र परमाणु है जिसमें जो होता है आपका न्यूट्रॉन जो उपस्थित नहीं होते दोस्तों। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आना था वो आना था आपका ऑप्शन ए, यानी कि हाइड्रोजन। ठीक है दोस्तों, सिक्स का जो राइट आंसर था दोस्तों ए, हाइड्रोजन में क्या होता है आपके न्यूट्रॉन्स जो आपके प्रेजेंट नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर सेवन, जिसमें आपसे पूछा था दोस्तों oxalic acid is present in which of the following. ठीक है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस किसमें ऑक्सलिक अम्ल उपस्थित है। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन नंबर सी, यानी कि टमाटर। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें क्वेश्चन नंबर एट दोस्तों, जिसमें आपसे पूछा था ब्लू विट्रियोल इज. देखो दोस्तों नीला थोथा है, तो नीला थोथा जो है दोस्तों वो होता है आपका C O S O four dot H two O five H two O. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों नाइन्थ क्वेश्चन, जिसमें आपसे पूछा है bell metal is an alloy of. ठीक है दोस्तों, बेल मेटल किसकी मिश्र धातु है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन नंबर नाइन्थ का ए, ठीक है, कॉपर एंड टीन।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टेन, जिसमें आपसे पूछा है night blindness is caused by deficiency of which vitamin D. दोस्तों रतौंधी किस बीमारी विटामिन की कमी से होती है? दोस्तों इसमें इसका जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन ए विटामिन सी की कमी से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, क्वेश्चन नंबर इलेवन, जिसमें आपसे पूछा है human heart is a two chamber, three chamber, four chamber या फिर नन ऑफ दिस. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था इलेवंथ का वो था आपका ऑप्शन सी फोर चैम्बर्स। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, what is the name of the first indigenous test kit for COVID nineteen in India which was launched in Pune. दोस्तों करंट अफेयर का क्वेश्चन है और अगर आपने करंट अफेयर से जुड़े होंगे, अगर आपने पढ़ा होगा तो इसका राइट आंसर जो होगा आपको पता होगा, that is option number A. Twelve का option number A, that is your patho dictate. Okay दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें thirteen, what was the theme of the twenty twenty world autism awareness day. ठीक है दोस्तों, ऑटिज्म अवेयरनेस डे की जो थीम थी जो आपकी ट्वेंटी ट्वेंटी की दोस्तों वो थी आपकी थर्टीन का option number C, the transition to adulthood. ठीक है दोस्तों, ए ट्रांजिशन टू अडल्टहुड की। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें फोर्टीन, जिसमें आपसे पूछा था the government of India has recently set up a cargo air bridge with which country to transport critical medical supply. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका option C, that is your China. ठीक है दोस्तों, फोर्टी का आंसर सी। और फिफ्टीन की बात करें दोस्तों, फिफ्टीन में आपसे पूछा था the former trade policy, sorry the foreign trade policy which has been extended till March twenty twenty one. ठीक है दोस्तों, तो came into force in which year. ठीक है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होना था दोस्तों फिफ्टीन का वो होना था आपका ऑप्शन बी 2015 में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, आपसे पूछा था according to a recent report for UNCTAD which country along with China will host to affected by recession. UNCTAD की वर्तमान रिपोर्ट के अनुसार चीन के साथ साथ कौन सा देश मंदी से प्रभावित नहीं होगा? तो दोस्तों सिक्सटीन क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो होगा आपका option D Bharat. Next question की बात करें दोस्तों, which Indian newspaper that was being publish in the United State for fifty year has ceased in printed edition. कौन से भारतीय समाचार ने जो पचास वर्ष से यूनाइटेड स्टेट से प्रकाशित होता था अपना मुद्रित संस्करण बंद कर दिया है? दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन ए इंडिया अब्रोड। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एटीन, जिसमें आपसे पूछा है days of glory in is the famous painting of which Indian artist who recently passed away. ठीक है दोस्तों, डेज ऑफ ग्लोरी थी वो किसकी पेंटिंग थी, किस राइटर की, किस आपके पेंट सॉरी आपके पेंट पेंटर की आर्टिस्ट की पेंटिंग थी जो रिसेंटली अभी जिनकी डेथ हुई है दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का जो दोस्तों राइट आंसर था वो था आपका Satish Gujral, option number C. Next question की बात करें दोस्तों, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, जिसमें आपसे पूछा है Leo Varadkar who recently tenders his resignations was the prime minister of which country? Leo Varadkar जिन्होंने हाल ही में अपना त्यागपत्र अर्पित किया, वो किस देश का प्रधानमंत्री है? दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आना था 90 का, वो आना था ऑप्शन बी, यानी कि आपका आयरलैंड। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, क्वेश्चन नंबर आपका दोस्तों 20, जिसमें आपसे पूछा है the national organic food festival held recently was hosted by which of the following state. निम्नलिखित में से किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने हाल ही में द नेशनल ऑर्गेनिक फूड जो फेस्टिवल की जो था उसकी मेजबानी की थी? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आना था वो आना था आपका डी, ट्वेंटी का डी, न्यू दिल्ली ने। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, करंट अफेयर्स अगेन क्वेश्चन पूछा है आपसे। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा है India first floating jetty has been inaugurated in which state. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था ट्वेंटी वन का वो था आपका गोवा। ठीक है दोस्तों, ट्वेंटी वन का ए, ट्वेंटी वन का बी सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें ट्वेंटी टू, जिसमें आपसे पूछा है project Tej which was in recently news was launched by which Indian state. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था ट्वेंटी टू का वो था आपका Telangana, option A. Next question की बात करें दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, ट्वेंटी थ्री, जिसमें आपसे पूछा था which city was hosted to the India Bangladesh Sampriti ninth exercise military exercise, दोस्तों ज्वाइंट मिलिट्री एक्सरसाइज जो कि आपकी नाइन्थ नंबर पे थी, हेल्ड हुई थी, वो कहाँ पे हुई थी, उस आपको उस जगह का नाम बताना था। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था option A Umroi. Next question की बात करें दोस्तों ट्वेंटी फोर, जिसमें आपसे पूछा है दोस्तों which city was the host of Gulfood twenty twenty the world largest annual food and beverage trade exhibition. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आना था वो आना था आपका ऑप्शन सी दुबई। ठीक, ट्वेंटी फोर का option C Dubai is the right answer. Next question की बात करें दोस्तों ट्वेंटी फाइव, जिसमें आपसे पूछा है Amit Panghal who was in recently news in, in is a famous personality associated with which sports. दोस्तों अगर आप अमित पंघाल को जानते होंगे या आप उनके स्पोर्ट्स से अगर दिलचस्पी रखते होंगे तो आप इस क्वेश्चन का आंसर जानते होंगे और इसका जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन बी मुक्केबाज थे, वो एक बॉक्सर थे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें the second BIMSTEC disaster management exercise twenty twenty has been recently held in which city. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आना था ट्वेंटी सिक्स का, जो कि आपका आ, है आपका option B Bhubaneswar is the right answer. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, ये आपका अब यहाँ से रीजनिंग वाला सेक्शन स्टार्ट होता है। दोस्तों मैं यहाँ पर आपको इस वीडियो में सिर्फ आपके सीधा डायरेक्ट आंसर बताऊंगा। अगर आपको सोल्यूशन चाहिए होंगे सोलो में तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको कमेंट बॉक्स में इसका रिप्लाई कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, विद सोल्यूशन के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें ट्वेंटी सेवन जो आपसे पूछा है, यदि अंग्रेजी वर्णमाला का दूसरा आधा भाग उल्टे क्रम में लिखा जाए और दूसरे आधे भाग में कौन से अक्षर की स्थिति वही रहेगी जो अंग्रेजी वर्णमाला में है। दोस्तों ट्वेंटी सेवन का दोस्तों जो राइट आंसर आना था वो आना था आपको option D, T is the right answer. Next question की बात करें ट्वेंटी एट, जिसमें आपसे दोस्तों पूछा है which is different from the rest. तो इस दोस्तों इस, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आना था, इन आपको चार ऑप्शन में से बताना था कौन सा डिफरेंट है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था आपको ऑप्शन सी, यानी कि जे और जी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, an inning is related to badminton in the same way Half Nelson is related to the which following. दोस्तों अगर इनिंग अगर बैडमिंटन से रिलेटेड है तो हाफ नेल्सन किससे रिलेटेड है, विच स्पोर्ट से रिलेट करता है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है दोस्तों 29 का वो आएगा आपका ऑप्शन ए, आपकी रेसलिंग। ठीक है दोस्तों, कुश्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों 30, जिसमें आपसे पूछा है in a code of Q U E U E is written by Q double two and church as I U R one, ठीक है, one U R one, then banana is written in, in the same code as. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था 30 का वो आना था option A, B double five A. Next question की बात करें दोस्तों 31, जिसमें आपसे पूछा है in a certain code नी टिम सी means how are you and ब्ले नी सी मीन्स वेयर आर यू दोस्तों। तो then which of the following word is used for where. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो आना था आपका बी एल ई, जो कि ऑप्शन में नहीं दिया है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो होगा option D, none of this. Next question की बात करें तो 32, जिसमें आपसे पूछा था if bicycle is called messenger and messenger is called bus and bus is called train and train is called aeroplane and aeroplane is called pedestrian, then tell by which vehicle you can reach your destination in little time. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन सी पेडेस्ट्रियन। ठीक है दोस्तों, यानी कि पदयात्री। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें 33, अगेन रीजनिंग का, जिसमें आपसे पूछा था in the following number series how many such even numbers are there which are followed by an odd number and preceded by any even number. ठीक है दोस्तों, जिस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों वो है आपका ऑप्शन 33 का, 33 का ऑप्शन डी दोस्तों, नन ऑफ दी। तो दोस्तों 33 का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका option D, none of these. Next question की बात करें दोस्तों 34, जिसमें आपसे पूछा है दोस्तों 34 क्वेश्चन, जिसमें दोस्तों आपसे पूछा है from 4 to 49 how many numbers which are divisible by 4 and the sum of three their digit is 9 are. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था 34 का दोस्तों वो आना था आपका option A, only 1। Next question की बात करें दोस्तों अगेन रीजनिंग का, a man said to a woman your brother only sister is my mother, what is the relation of the woman with the maternal grandmother of that man. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था 35 का वो आना था आपका option C daughter. 35 का right answer is C daughter. 36 question की बात करें दोस्तों, जिसमें आपसे पूछा था अमर एक क्लास में ऊपर से नौवें और नीचे से चौदहवीं स्थिति पर है। क्लास में पास होने वाले विद्यार्थी में अमर ऊपर से पांचवें और नीचे से ग्यारहवें स्थान पर है। क्लास में कितने विद्यार्थी फेल हुए? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था दोस्तों आपका 35 का वो आना था दोस्तों आपका ऑप्शन सी, यानी कि 7 is the right answer. Next question की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर 37, जिसमें आपसे पूछा है Prabhat jump higher than Prakash but not as much as Pramod jump, Pranav jump lower than Amit but not less than Prabodh, who jump lowest. तो सबसे कम जो है वो जंप कौन लो करता है, हाँ मतलब लोएस्ट जंप कौन मारता है इनमें से। दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था 37 का वो आना था दोस्तों आपका ऑप्शन ए, यानी कि प्रकाश।
थर्टी एट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, जिसमें आपसे पूछा है Nivedika move fifteen metre in the south, then she turn to her left and move ten metre, she again turn to her left and move fifteen metre, after this she turn to her right and move fifteen metre, how far is she from the starting point. दोस्तों थर्टी एट जो क्वेश्चन है उसका जो राइट आंसर आना था दोस्तों वो आना था आपका option B twenty five metre. Next question की बात करें दोस्तों, अगेन आप इस क्वेश्चन को पढ़ें और इस क्वेश्चन को देखें और यहाँ पर जो आपको सिंबल जिस तरह यूज़ करने को बोला गया है उस तरह यूज़ करेंगे। तो इसका जो क्वेश्चन जो थर्टी नाइन का जो राइट आंसर आना था दोस्तों वो आना था option C, ten is the right answer. Next question की बात करें दोस्तों, क्वेश्चन नंबर दोस्तों आपसे अब बात कर रहे थे दोस्तों, हम ये वाला कर लिया, थर्टी फोर कर लिया, थर्टी फाइव कर लिया, थर्टी सिक्स कर लिया, थर्टी सेवन भी कर लिया था, हम पहुँच रहे थे फोर्टी पे। दोस्तों फोर्टी क्वेश्चन का जो दोस्तों राइट आंसर आना था वो आएगा दोस्तों आपका फोर्टी का। अगर आप इस क्वेश्चन को देखेंगे, इस सीरीज को, इस पैटर्न को समझेंगे तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर आना था फोर्टी का वो आना था D, none of the above. Next question की बात करें दोस्तों, जिसमें आपसे पूछा है दोस्तों फोर्टी वन में, how many cubes of four centimetre side can be formed from a cube of sixteen centimetre sides. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि forty one is the right answer. Forty one का जो राइट आंसर था sixty four is the right answer दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, अब यहाँ से आपका हिमाचल का सेक्शन शुरू होता है फोर्टी टू से दोस्तों। अब देखते हैं ये question, H P fall in which Himalayan zone. दोस्तों हिमाचल प्रदेश जो किस हिमालय क्षेत्र में पड़ता है आपने ये बताना था और इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों फोर्टी टू का वो होगा ऑप्शन सी, यानी कि वेस्टर्न हिमालय। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें धौलाधार मीन्स, दोस्तों काफी सिंपल क्वेश्चन पूछा है। धौलाधार दोस्तों एक श्वेत शिखर है, श्वेत पीक है, व्हाइट पीक, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों फोर्टी फोर, जिसमें आपसे पूछा है Lahaul Spiti cover what percentage of total geography area of Himachal Pradesh. दोस्तों हिमाचल प्रदेश की सबसे लार्जेस्ट एरिया वाइज अगर डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो वो आपकी लाहौल स्पीति है, यानी कि राइट आंसर इज twenty four point eight five percent जो है वो एरिया कवर करती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, Pandoh lake is situated in which district of HP. Again दोस्तों very simple question and the right answer is दोस्तों is Mandi district. Next question की बात करें दोस्तों, Ban Ganga is tributary of which of the following river. दोस्तों अगर आपने ट्रिब्यूटरी पढ़ी होंगी अपने रिवर्स की, फाइव जो मेन्स रिवर है हिमाचल की, तो आपको जानते होंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर और जो फोर्टी सिक्स का जो राइट आंसर है दोस्तों वो होगा आपका option A, Beas is the right answer. Next question की बात करें, the first airport of HP was constructed at which place of Himachal Pradesh. जो भारत हिमाचल प्रदेश में किस स्थान पर हिमाचल प्रदेश का सर्वप्रथम एयरपोर्ट बनाया गया था या बना हुआ है, तो, तो बना था। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था फोर्टी सेवन का वो होगा आपका option C, that is Bhuntar. ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों फोर्टी एट की, जिसमें आपसे पूछा है Badal glacier is located in which of the mountain range of Himachal Pradesh. जो बादल ग्लेशियर हिमाचल प्रदेश के किस पर्वत श्रेणी में स्थित है। तो दोस्तों फोर्टी एट का जो राइट आंसर था, यहाँ पर आप लोगों ने मुझे लगता है मैक्सिमम लोगों ने इस क्वेश्चन को गलत किया है, फोर्टी एट को धौलाधार की टिक किया है यहाँ पे मेरे फ्रेंड ने भी। लेकिन दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था फोर्टी एट का वो था option C, Pir Panjal range में लाइज करता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, जो कि आपका क्वेश्चन नंबर क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा ये स्कीपिंग में स्कीपिंग हो रहा है मेरे उंगलियों से। The right answer is your अच्छा forty one forty nine question की बात करें दोस्तों, जिसमें आपसे पूछा है Phulej festival celebrated in which district of Himachal Pradesh. दोस्तों again simple question, the right answer is Kinnaur. दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, लवी फेयर, लवी फेयर दोस्तों इज़ अबाउट, तो कितना साल पुराना है दोस्तों लवी फेयर लगभग? तो ये है दोस्तों आपका 50 का जो राइट आंसर होगा वो होगा आपका ऑप्शन सी, 400 साल, सॉरी 300 साल पुराना है ये। ठीक है दोस्तों, 300 साल पुराना इज़ द राइट आंसर दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ओरिजिनल जामलू देवता वाज, तो 51 का जो दोस्तों राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन बी, जगदम्बनी ऋषि जो है वो ओरिजिनल नेम है आपका जामलू देवता का, जो कि आपका मलाना का भी जो है वो गांव का जो आपका मेन डाइटी है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, which temple is known as the Ellora of Himachal Pradesh. Again दोस्तों simple question, the right answer is Masroor temple. Next question की बात करें दोस्तों 53, जिसमें आपसे पूछा था Tyul Gompa was built in which century. तो त्यूल गोम्पा आपका लाहौल स्पीति में है दोस्तों, आप जानते होंगे, और ये जो था दोस्तों किस सेंचुरी में बना था ये आपसे पूछा है। अगर हम ऑप्शंस को देखें तो दोस्तों 53 का जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, सतारहवीं सदी में बना था ये। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, Chamba painting got the royal patronage for the first time during the reign of which ruler. Again दोस्तों आई थिंक अगर आपने चंबा हिस्ट्री ढंग से पढ़ेगी तो 54 का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा option C, Uday Singh is the right answer. Next question की बात करें, the Udumbars were considered as descendants of which sage. तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था उदुम्बर जो किस ऋषि के शिष्य माने जाते हैं, दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर था वो था आपका ऑप्शन आपका दोस्तों 55 की बात करो तो option B is the right answer, Vishwamitra is the right answer. Next question की बात करें दोस्तों, जिसमें आपसे पूछा है Guler princely state was founded by which ruler. Guler की जो स्थापना है वो किसने की थी दोस्तों? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है 56 का वो होगा आपका option A, Harichand is the right answer. 57 question जिसमें आपसे पूछा है दोस्तों, हिमाचल नगर निगम में किस वर्ष सर्वप्रथम म्यूनिसिपल गवर्नमेंट निर्मित हुई थी? दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा 57 का वो होगा आपका ऑप्शन ए, 1851। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, doctor Y S Parmar university of horticulture and forestry establish in which year. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो right answer most again very simple question, right answer is A, 1985 is the right answer. Kugti wildlife sanctuary is located in which district of Himachal Pradesh? Again very simple question, the right answer is option D, Chamba district is the right answer. And आपका 60 नंबर पे जो क्वेश्चन है दोस्तों उसमें पूछा है Himachal Seva Sadan is located at which place. दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है हिमाचल सेवा सदन किस स्थान पर है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा दोस्तों वो होगा आपका option D Chandigarh, sorry option C Chandigarh. तो दोस्तों हमने इस वीडियो में एक से लेकर साठ तक क्वेश्चन देख लिए हैं। अगर आपको इन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी क्वेरी या फिर आपको लगता है किसी क्वेश्चन का आंसर मैंने गलत बताया है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको राइट आंसर उसको डिटेल में प्रोवाइड करवा दूंगा। और रही बात रीजनिंग की, तो ये क्वेश्चन भी मैं आपको डिटेल में सोल्व करवा करवा दूंगा अगर आपको इनके आंसर अगर पता नहीं चल रहे होंगे।
अगर दोस्तों अभी तक आपने हमारे YouTube channel H P study hub को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, और अगर आप इस चैनल की पीडीएफ पाना चाहते हैं दोस्तों, इस वीडियो की अगर आप पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे telegram channel H P study hub पे जा सकते हैं और वहाँ पे आपको पीडीएफ अवेलेबल मिल जाएगी। दोस्तों तब तक के लिए बाकी जो, जो बाकी के जो क्वेश्चन बचे दोस्तों वो हम डिस्कस करेंगे रिमेनिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।